जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes YouTube चैनल और एप में दोस्तो अभी तक अगर आपने Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया तो एप जरूर डाउनलोड कर लें दोस्तो आप हिंदी साहित का संपूर्ण कोर्स TGT PGT का मॉडल पेपर हिंदी साहित की 3000 प्रस्णों की Test Series इंट को आपको दोस्तो इसमें अडवीसन आप ले सकते हैं कम से कम प्राइज में ठीक है तो आज जो तो हम डाउट्स वाले प्रस्णों को पढ़ने वाले हैं जो हमेशा एक्जाम में आते हैं तो यहाँ पर बिल्कुल आपको ध्यान से सुनना है आप से एक प्रश्ण पूछा जाता है कि उर्वसी की रचनाकार कौन है डाउट्स नमर एक उर्वसी की रचनाकार कौन है तब आपके मन में एक डाउट्स रहता है कि ये तो दिनकर की रचना है ठीक है एक doubts रहता है लेकिन दोस्तों आपको पता है कि एक रचना जैसंकर पिरसाद की भी और बसी है ठीक है यहाँ पर दोनों बिकल्प आपको दिये गए हैं ठीक है आपकी बिकल्प में ऐसे दोनों बिकल्प नहीं दिये जाएंगे जब आपका प्रस्ण पर इच्छा में पूछा जाएगा एक ही बिकल्प आएगा तो यहाँ पर doubts में नहीं रहना आपको क्या करना है यहाँ पर अगर दिनकर option में आता है तो आप दिनकर लगाईए और जैसंकर पिरसाद आता है तो जैसंकर पिरसाद लगाईए क्योंकि और बसी की रचना दोस्तों जैसंकर पिर तर्में ठीक है तो एचीज आपको याद रखे ना यानि की और वसी रचना इन दौनों रचनाओ कारों की भी मलब और वसी नाम से इन दौनों की रचना है ठीक है डाउट्स नमर एक आपका किलियर डाउट्स नमर दो देखते हैं दोस्तों हिंदी का पाड़नी किसे कहा जात अब दोस्तों यहां पर क्या doubts रहता है आपका सबसे पहले आप से पुचा जाता है हिंदी का पाड़नी और आप आंखे बंद करके लगाते कामता-प्रसाद गुरू ठीक है जब की question ऐसा नहीं है हिंदी का पाड़नी आपसे पूचा है अगर तो आपको लगाना किसोरी दास बाचपेई अगर हिंदी का पाड़नी आपसे पूछा है तब आपका उत्तर होगा किसोरी दास बाचपेई लेकिन अगर यहां पर आपसे पूछा कि हिंदी ब्याकरण का पाड़नी पूछा है तो आप क्या लगाओगे कामता प्रसाद गुरू तो दो क्वेस्चन यहां से आ क्या हो जाते हैं आप से normal question आएगा कि हिंदी का पाढ़नी किसे कहा जाता तो आप क्या लगाओगे कि सोरी दास बाचपेज अगर आप से पूछा जाए हिंदी ब्याकण का पाढ़नी किसे कहा जाता तो आप लगाओगे कामता प्रसाद गुरु है ना फिर आप से अगर डाउट्स नमर तीन की प्रियोग बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया अब यहाँ पर क्या डाउट्स रहता है दोस्तों यह डाउट्स रहता कि प्रियोग बात का जब प्रवरतन या प्रियोग बात के जब प्रवरतन अग्ये माने जाती हैं तो प्रियोग बा सबसे पहले प्रियोग किया था किसने नंद दुलारी बाच पही ने सबसे पहले प्रियोग किया था इस प्रियोग बात का किसने नंद दुलारी बाच पही ने लेकिन अगर यहां question पूछा जाता है कि प्रियोग बात के प्रिबर्तक कौन है तो आप लगाओगे क्या अग्ये प्रियोग बाद की प्रबोड तक कौन है तो अगये प्रियोग बाद सब्डिका सबसे पहली प्रियोग किस ने किया तो आफ लगाओगे नंद दुलारी बाचपे ठीके तो डाउट्स नमघ तिन आपका यहां से किलियर हो जाता है बात करते हैं दोस्तों डाउट्स नमर चार की एक रास्ट्रिय आत्मा नाम से किसे जाना जाता है अब यह ऐसा अगर question आपसे पूछा जाए तो आप confused हो जाते हैं और आप आखे बंद करके लगा देते हैं माखनलाल चतुरविदी लेकिन question ऐसा नहीं है question क्या वोला एक रास्ट्रिय आत्मा तो रास्ट्रिय आत्मा अगर आपसे पूछा जाता तो आपका उत्तर होगा राजा राम सोकले अगर आपसे पूछा जाएगा एक राश्ट्रिय आत्मा नाम से किसे जाना जाता तो आप क्या लगाते हैं दोस्तों माखनलाल चतुरविद तो जो दो डाउट्स दो प्रस्ने डाउट्स वाले आते हैं आप से पूछा जाएगा एक भारती आत्मा किसे जाना जाता है तो आप माकरला चुत्रवेदी लगाना और एक राष्टी आत्मा नाम से किसे जाना जाता है तो आप क्या लगाओगी राजा राम सुकले तो डाउट्स नमर चार आपका बिलकुल किरिया ठीक है डाउट्स नमर पाँच है ना अपरण्स का भावबूती किसे कहा जाता है तो यहाँ पर दोस्तो दो चीजें बनती हैं एक तो पूछा जाता है अपरण्स का बालमी की पूछा जाता है तो अब ब्रेंस का बालमी की और अब ब्रेंस का भावबूती यहां पर आपको confused हो जाता है कि अब ब्रेंस का बालमी की किसे कहा जाता अब ब्रेंस का भावबूती किसे कहा जाता तो याद रख ले ना अब ब्रेंस का भावबूती कहा जाता दोस्तो पुस्पदंत को अब हम स्वयम्भू है ना मुले हम तो स्वयम बालमिकीयं स्वयमं से स्वयम्भू और बालमिकी किस ने कहा यहां पर धोस्तों बहुत साई डॉट्स rezodia दाउट के ऐसा रहता है दो question पूछे जाती एक तो पूछा जाता है कि कवीर की भासा को साधुक्टली किस ने कहा यह ना तो और दोस्तो कवीर को बाणी का डेक्टेटर किस ने कहा तीसरा question इन तीन मेंगा डाउट्स रहते हैं अब इसडाउट को आवяж हम clear करते डाउट्स नम्मर अपना फस्ट यही है कि कबीर की वासा को साधुकली किस ने कहा तो तब ऐसा अगर पूचा जाए साधुकली किस ने कहा तो आपको लगा ना राम चंदर स्चुकल है ना और अगर आपसे पूचा जाए कि कबीर की वासा को पंचमेल खिचली किस ने कहा तो पुरिसर इसको कैसे याद रखेंगे तो आपको पता है जब पंचमेल खिच्डी बनेगी तो वो खराब बनेगी या फिर सुन्दर बनेगी पुरिसर बहुत ही सुन्दर पंचमेल खिच्डी बनी सुन्दर बनेगी न पंचमेल तो स्याम सुन्दर पंचमेल कहेंगे तो राम से राम्चनात्वाइदाय। हजारी परसाद दुवेदी ने बानी का डिक्टेटर कहा है। नम्बर एक आपका यहां पर किलियर होता है। ठीक है? डाउट्स नमबर दो की बात करें। अरदनाकर कि रचनाकार कौन है? चार विकल्ब में दिनकर, विश्नु प्रभाकर, धरंबीर भारती और राम बिलास सर्मा अब यहाँ पर दोस्तों कन्फ्यूजन वाला सिस्टम रहता है अर्द नारी स्वर की रचना कार कौन है यह आप से पूछा जाता है तो आपको यहाँ पर याद रखेना दोस्तों कि अर्द नारी स्वर एक तो दिनकर की भी रचना है और दूसरा विश्नु प्रभाकर की भी रचना है लेकिन आपको कैसे याद रखेना दोस्तों दिनकर का यह क्या है निबंद है दिनकर का ये क्या है अर्धनारी सुर निबंद है जबकि विश्णु प्रभाकर का ये क्या है दोस्तो ओपन्यास है ठीक है इसको अपन को याद रखने ना है दिनकर का क्या है निबंद है विश्णु प्रभाकर का क्या है ओपन्यास तो अर्धनारी सुर दोस्तो इस प्रकार से अगर रचना पूछी जाएगा अर्धनारी सुर की रचना कार कौन है तो ये दौनों नहीं दिया जाएगा किसी में से दौनों में से एक दिया जाएगा ठीक है अगर आप से पूछा जाएगा कि अर्धनारी सुर निबंद की रचना कार कौन है तब अगर दौनों भी दिय जाएगा तो आपको उत्तर लगाना है दिनकर आपसे पूछा जाएगा अर्दनारी सुर उपन्यास के रचना कार कौन है दोनों भी दिया जाएगा तो आपको क्या लगाना है दोस्तो विश्णू प्रभाकर तो विश्णू प्रभाकर का अर्दनारी सुर क्या है उपन्यास और दिनकर जी का क्या है निबंद ठीक है तो यह डाउट्स नमर दो आपका क्या होता है किलियर होता है ठीक है अब दोस्तों यहाँ पर आते त्रसंकु के रचनाकार कौन है यह त्रसंकु कई बार रचना पूछी गई दोस्तों त्रसंकु के रचनाकार कौन माने जाते हैं त तरसंकु देखो तीनों की रचना है दोस्तों अग्ये की भी रचना है ब्रज मोहन से की भी रचना है और मन्नु भंडारी की रचना भी तरसंकु है अब आप लोग पढ़ते की सर तरसंकु रचना आती है कभी आप मन्नु भंडारी बता देते हो कभी अग्ये बता देते हो ल ठीके मन्नु भंडारी का त्रिसंकु क्या है कथा संग्रह या कहानी संग्रह है ठीके तो यहां पर आपको डाउट्स नहीं करना आपसे अगर पूछा जाए कि त्रिसंकु कहानी संग्रह है कि लेखी का कौन है या लेखा कौन है तो मन्नु भंडारी ठीके अगर आपसे विकल्प में एक आपकी विकल्प में दिया जाएगा या तो अग्गे होगा या ब्रजमोहन से हैं या मन्नु भंडारी इन तीन मैसे एक आपकी विकल्प में होगा तीनों कभी नहीं होगा ठीक है तो त्रिसंकु निबंद किसका अग्गे त्रिसंकु नाटक ब्रजमोहन से ह हैना त्रिसंकू, दोस्तो, कहानी संग रहे, मन्नु भंडारी, ठीक है, तो डाउट्स नम्मर दोस्तो, अपना ये किलियर होता है, हैना, सभी का डाउट्स, इसी प्रकार से दोस्तो, कई वीडियो आने बाले हैं, डाउट्स बाले, जिनको अपन किलियर करेंगे, अंगला ब्रंदावनलाल बर्मा में और किसोरी लाल गोश्वामी में, हैना, जबकि दोस्तो आपको पता है, हिंदी के प्रत्म एतियासिक उपन्यास्कार, जो माने जाते हैं, किसोरी लाल गोश्वामी माने जाते हैं, जबकि अंगला ही question पूछा जाता है कि हिंदी में एतिहासिक कहानी परंपरा के जो जनक माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं एतिहासिक कहानी के जनक कौन माने जाते हैं ब्रंदावन लाल वर्मा जबकि हिंदी के प्रतम एतिहासिक उपन्यासकार माने जाते कौन के शोरी लाल गोश्वमी है ना तो इसको याद रख लेना इसका उत्तरापका क्या होगा हिंदी के प्रतम एतिहासिक उपन्यासकार के शोरी लाल गोश्वमी जबकि हिंदी के प्रतम कहानी हिंदी की दोस्तो याद रख लेना एतियास एक कहानियों की परंपरा का जनक भरंदावन लाल बर्मा य के सोली लाल गोसवमी या हिंदी के प्रतम यहाद यहाद सरे डाउट सापका यहाँ पर किरियर होता है दोनों को ठीक है अब दोस्तों हम आगे बात करेंगे अंगली प्रस्ट पर ये question पूछा जाता है कठेन काब का प्रेत किसे कहा जाता है और दूसरा question पूछा जाता है कठेन गद्द का प्रेत किसे कहा जाता है दोनों में लोग कनिफ्यूज होते हैं कठेन काब का प्रेत और कठेन गद्द का तो यहाँ पर एक चीज आपको याद रखनी है कि दोस्तो काब अगर पूछा जाए तो काब का पूछा जाए तो काब का पूछा जाए तो गद्ध में आपका उत्तर होगा अग्गे कामन सेंस कैसे लगाओगी पूली सर केसा अधास ने काब ही लिखा है केसा अधास ने क्या काब रचना ही की है तो कठन काब का पूछा जाएगा जबकि दोस्तो अग्गे ने आपने काब रचना भी की है है ना गद्ध में भी इन्होंने दोस्तो रचना ही की है तो कठन गद् केश अउदास दो क्वेश्चन यहां पर डाउट्स वाले बनते हैं और दोनों क्वेश्चन आते हैं परिक्षा में हमेशा गलत होते हैं डाउट्स में कठेन काब तो काब किस ने लेखा केश अउदास ने तो केश अउदास है ना कठेन गद्ध तो गद्ध दोस्तों अगर यहां से भी कॉस्चन आता है कि रीतिकाल का प्रवर्टक किसे माना जाता है नॉर्मल अगर कॉस्चन पूछा जाता है तो उत्तर होता है के सवदास है ना अगर आप से पूछा जाता है दोस्तों नगेंदर ने रीतिकाल का प्रवर्टक किसे माना तब आपका उत्तर हो अगर इस प्रकार से question पूछा जाता है क्योंकि आपको पता है कि इलाचंद्र जोसी की भी रचना है लेकिन इसकी बिधा क्या है वो देखना है अपन को कीला चंद्र जोसी की जो सन्यासी रचना है इसकी बिधा है दोस्तो उपन्यास यानि कि ये कीला चंद्र जोसी का क्या है उपन्यास है जबकि ये लच्छमी नाराण मिस्र का क्या है नाटक के नाटक आपको पता है लच्छमी के नाटक में लच्छमी का नाटक छोड़के लो इलाचन जोसी का इस सन्यासी क्या है ओपन्यास ठीक है इसको देखेंगे अब दोस्ता दूसरा आपका डाउट से मुक्ति पत के किसकी रचना है अब मुक्ति पत के बारे में दोस्तों आपको दिख रहे होंगे उदैसंकर भट्ट इलाचन जोसी और अभाय मौर की तीन लोग किसका है तो आपका उत्तर उदैसंकर भट्ट होगा आपसे पूछा जाएगा मुक्ति पत उपन्यास किसका है तो उपन्यास दोस्तों इलाचन जोसी का भी है और अभाय मौर का भी उपन्यास ही है इसी नाम से तो मुक्ति पत उपन्यास इलाचन जोसी और दोस्तों अभाय मौर इसको आपको याद रख़े ना हुद्य संकर भट का मुक्टीपत क्या है नाटक है इला चंजोसी का क्या है हो पन्यास है अभाय मौर का क्या है हो पन्यास है तो आपसे पूछा जाएगा अगर कि मुक्तिपा तो पन्यास किसका है तो इन दो मैंसे एक option में मिलेगा या तो इला चंजोसी या फिर अभाय मौर ठीक है इसको याद रखना अब दोस्तों पंच बटी प्रसंग पंच बटी प्रसंग किसकी रचना है एक रचना आती है दोस्तों पंच बटी एक आती है और एक रचना पूछी जाती पंचबटी प्रसंग है तो पंचबटी यह तो आपको पता है कि पंचबटी यह जो रचना है क्या है दोस्तो खंड काभ है मैत्रीASH रंगुप्त का लेकिन पंच बटी प्रसंग की रचनाकार कुण है तो वो है निराला ठीक है आपको पता है निराला अच्छाया बात की आधार स्तम में माने जाती है तो पंचबटी पर संग निराला और मैत्री शरंगुप्त की रचना पंचबटी आज से दोस्तों आपका ये doubts भी clear अब याद रखते ना पंचबटी निराला पंचबटी पर संग पंचबटी मैत्री शरंगुप्त पंचबटी पर संग निराला ठीक है फिर यहाँ पर बात कर अगर आपसे पूछा जाए कि बापसी एकांकी किसकी है तो आपको क्या बताना है बापसी एकांकी की रचना का रुदय संकर भट बापसी कहानी उसा प्रियमबदा ठीक है इसको याद रखेना और आपसे नॉर्मल पूछा जाए बापसी किसकी रचना है तो इन दो मैंसे एक option आपको मिलेगा या तो उसा प्रेयंबदा या उदय सक्रबट दोनों एक साथ नहीं मिलेंगे doubts clear किसी प्रकार से दोस्तों आपको बने रहना है वीडियो को like और share जरू करना है आपका अंगला doubts से रस बेमर्स किसकी रचना है रस बेमर्स के लिए का कौन है यहां तो सीधा सीधा है दोस्तों रस्ब मर्स, राम मूर्ती तरपाटी, रस्मी मांसा, राम चंद्र सुकल, रस्तिद्दान्त, डाक्टर नगेंद्र, हैना कई बार पूचा गया कि डाक्टर नगेंद्र, इनकी रचना कौन सी है, रस्तिद्दान्त, राम चंद्र सुकल, रस्मी मांसा, हैना, डाक्टर राम किडियर होता है इंडाउट्स को भी अपन को किडियर करना है ठीक है स्वचंताबाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया था अब देखते हैं दोस्तों इस प्रस्ण में बहुत सारे लोग गलत करके आएंगे क्योंकि क्योंकि उनको पता है कि स्वचंताबाद के प्रबढ़ तक तो कौन मान जाते हैं स्रीधर पाठक तो स्रीधर पाठक ने ही स्वचंताबाद का सबसे पहले प्रियोग किया होगा यह ऐसा मानना हो जाता लेकिन नहीं doubts क्या है स्रीधर पाठक स्वचंताबाद के प्रवड़ तक हैं लेकिन स्वचंताबाद सब्द का प्रियोग सबसे पहले किया था मुकटधर पांडे ने अपन पढ़ते ना कि छायाबाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया था मुकटधर पांडे ने ऐसे ही सुचंताबाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग भी मुकरधर पांडे ने ही किया था और दोस्तों सुचंताबाद के प्रवर्टक माने जाती है श्रीधर पाठक इनको आपको याद रख लेना है दोस्तों ठीक है इन्हें आपको पता है प्रिकृति का उपासक कभी भ से कहा जाता है तब दोस्तों फिर भी लगा देते पन अब नहीं लगाना प्रिकृति का अपासक कभी स्रीधर पाठक स्वचनताबाद का प्रबढ़तक स्रीधर पाठक है ना स्वचनताबाद सब्द का सबसे पहले प्रियोकिस ने किया मुकुट धर पांडे ने इन पूछा जाता है फूलों का कुरता के किसकी रचना है तो फूलों का गुच्छा रचना किसकी है भारतेंदू हरिस्चन्द की लेकिन यहीं पर आपसे फूलों का कुरता पूछ लिया जाता तब भी आप कंक्यूज हो जाते फूलों का कुरता यस पाल और जो फूलों का कु हिंदी का प्रथम कभी कौन है अब यहां भी कई लोग कन्फूज हो जाती है अगर आपसे पूछा जाए कि हिंदी का प्रथम कभी कौन है और प्रथम की जगा कभी पूछ लिया जाता है कि हिंदी का प्रथम महा कभी कौन है तो क्या होता है скомfusion बोले हिंदी का प्रत् żyम कभी कौन है तो उत्त लगाती सरःभपा है ना लेकिन अगर पूछ लिया जाए कि हिंदी का प्रत् gad कभी पूछा तो सरःभपा ठीक ओर हिंदी का प्रत्иля कभी स्वेंभु को माना किसने राम कुमार बर्मा ने ये भी आपको याद रख रही ना ठीक है और राहुट सांकरत्या ने किसे माना सरहपा को ठीक है अंगला डाउट्स अंगला है योगधार की रचनाकार कौन है योगधार अब यहां से दो रचना याती हैं दोस्तो एक तो पूछी जाती है योगधार और दूसरी पूछी जाती योग धारा अब इनको अपको दोस्तों क्या करना है अच्छे से पढ़ देना है योग धारा बोले योग की धारा में नांग बह गया कौन बह गया योग की धारा में योग की धारा में नांग बह गया तो याद रख़े ना तो योग की अगर धारा आ की मत्रा लगी हो, धारा की बात हो, तो उत्तर हो जाएगा नागरजुन, और धार की बात हो, तो सोहनलाल दुवेदी, योग धार, योग धार के लिए का कौन है, सोहनलाल दुवेदी, योग धारा के लिए का कौन है, नागरजुन, ठीक है, तो दोनों चीजे के लिएर, य योगधारा पूचा जाएगा तो आप क्या लगाओगे नागरजुन इनका बास्तविक नाम क्या था पता है बैदनात किसका नागरजुन का और बैदनात दुवेदी आपको पता है किसका नाम था उपनाम हजारी पिरसाथ दुवेदी का उपनाम भी बैदनात दुवेदी थ यह भी याद रखेंगे तो आपने क्या याद किया योगधारा नागरजुन योगधार चौहनलाल दोवेदी किलियर अंगला डाउट्स अंगला डाउट्स समय देउता के रचनाकार कौन है तो आप सीधे सीधे क्वेस्टन लगाना बताईए अगर आपको बनता है तो उत्त नरेश महता लेकिन एक क्वेस्टन यहीं और पूछा जाता है साहत देउता एक पूछा जाता है साहत देउता साहत देउता के रचनाकार कौन है अब दोस्तों यह साहत देउता क्या है निबंद है और यह निबंद किसका है मैंने आपको कई बार बताया कि साहत देउता को म माखन खवाना है और समय देवता है इसलिए लोग नरेश बन जाते हैं पुले वो नरेश बन गया पुले समय देवता है तो समय देवता की लंबी कविता है दोस्तों किसकी नरेश महता की और साहत देवता की रिचनाकार कौन है माखल लाल चुतरवेदी confusion है confusion confusion ही होना समय देउता नरेश महता और साहत देउता माखलाल चुत्रविदी इन प्रशनों को बहुत अच्छे तरीके से ढंग से पढ़ना है दोस्तों एक question आपसे पूछा जाता है कलम का मजदूर की रचनाकार कौन है है ना और दूसरा एक प्रशन पूछा जाता है कलम क सिपाही के रचनाकार कौन है दोनों में confused कलम का मजदूर और कलम का सिपाही कभी कभी कलम का सिपाही लगा पूछा जाता है तो हम कलम का मजदूर उत्तर लगा आते हैं और कभी कभी कलम का मजदूर पूछा जाता है तो कलम का सिपाही उत्तर लगा आते हैं ऐसा नहीं करना है इसको देखो दोस्तो यहां पर दिया कलम का मजदूर तो कलम का मजदूर के रेचनाकार कौन है यह दोस्तो दोनों ही जीवनिया है और दोनों ही जीवनी प्रेम चंद के जीवन पर आधारे थे हैं तो यह कलम का मजदूर यह जीवनी के लिए का कौन है मदन गुपाल है ना और दोस्तो एक पूछा जाता है कलम का सिपाही ठीक है तो कलम का सिपाही जीवनी एक इसने लिखी अमरत राय ने हैना आपको पता होगा प्रेमचंद के पुत्र का नाम था अमरत राय प्रेमचंद जी का दोस्तो बास्पक नाम क्या था धनपत राय उर्दू में किस नाम से लिखते थे नवाव राय नाम से प्रेमचंद इन्हे नाम दिया किसने दया नाराण नगम ने ठीक है अब दोस्तो इनके पुत्र का नाम था अमरत राय इन्होंने जीवनी लिखी थी कलम का सिपाही याद रख लेना अब डाउट्स में करती है कुएंसी कलम का मजदूर अब कलम का मजदूर को याद कैसे रखना है यहाँ पर आया मा से मजदूर और मा से मदन गुपाल इतना बस आपको याद रख लेना किसर मासे मजदूर आता है और मासे इसका उत्तर मदन गुपाल आता है बाकि कलम का सिपाही अपने आप उत्तर लगा के आओगे कि यह अमर्त राए की है डाउट्स को कलियर करने के लिए इतना याद रख लेना तो doubts नमर एक, clear, कलमका मजदूर, मदन गुपाल, कलमका सिपाही, अमरत राय, ठीक है? अंगला doubts, अंगला doubts आपको होता है, मेरी जीवन यात्रा, आत्म कथा के लेकब कौन है, मेरी जीवन यात्रा, यहां दोस्तों आपको doubts होता है, दो लोगों की रचना, दो लोगों की आत् राहुल सांक्रित्याइन की है और एक है दोस्तों किसकी एक है जानकी देवी बजाज की ठीक है जानकी देवी बजाज तो आपको याद रख लेना कि एक राहुल सांक्रित्याइन उप्सन में दो नहीं आएगा जो आप से इस प्रकार से प्रस्ण आएगा कि मेरी जीवन यात किसकी है तो या तो अपशन में राहूल संकृत कहंग है यह जानकी देवी बजाज होगा ठीक है तो आपको याद रख लेंगे ना बोले मेरी जीवने आत्रा बजाज गाड़ी से प्रारंभ कुए कुएंषी गाड़ी बजाज गाड़ी से नहीं तो ऐसा देना मैं नहीं मेरी जान की जीवन यात्रा बजाज गाड़ी से प्रारम हुई तो जान की देवी बजाज ठीक है और राहुल सांकृत तो डाउट नमबर दो आपका किलियर दौनों की आत्मकथा एक ही नाम से है ठीक है अंगला क्वेस्चन है दोस्तों अर्द कथा किसकी आत्मकथा है अर्द कथा और अर्द कथानक है ना इस प्रकार से दोस्तों अपन देखते हैं तो अर्द कथानक एक दोस्तों बनारसी दास जैन की है आपको पता होगा हिंदी की प्राचीन आत्मकथा मानी जाती है कौनसी अर्द कथानक ठीक है अर्द कथानक ये बनारसी दास जैन की और दोस्तो अर्द कथा एक नगेंदर की भी आत्म कथा है अब इसमें अपन कभी-कभी कन्फ्यूज हो जाते हैं है ना क्योंकि आफ्सन में होता है बनारसिदास जैन ना होकर कि बनारसिदास चत्रवेदी होता है तो हम क्या लगा देती बनारसिदास चतुरवेदी ही लगा देती, जैन और चतुरवेदी में वो हो जाता है, है ना, तो याद रख लेना, अर्द कतानक हिंदी की प्राचीन आत्म कता मानी जाती है, यह बनारसिदास जैन की है, है ना, और अर्द कता, यह डाक्टर नगेंदर की दोस्तों है, और बनारसिदास ज और बनार सिदा चत्रवेदी में कन्फ्यूज नहीं होना ठीक है अंगला कोस्चन देखो अंगला हिंदी का प्रतम देनक समाचार पत्र कौन सा है यहां भी लोग कन्फ्यूज होती है आप से पूछा जाता है कि हिंदी का प्रतम समाचार पत्र कौन सा है आप बिलकुल लगात उदंत मार्तंड आप से पूछा जाए कि हिंदी का प्रतम सापताहिक समाचार पत्र कौन सा है तो आप क्या लगाओगी उदंत मार्तंड लेकिन अगर आप से पूछा जाए कि हिंदी का प्रतम द्यानेक समाचार पत्र कौन सा है तो आपको उदंत मार्तंड नहीं लगाना क्य ठीक है और उधन्त मारतंड ये आपको याद रख लेना ठीक है ये दोस्तों ये हिंदी का प्रतम है और ये सापता है और ये हिंदी का प्रतम दैनेक समाचार पत्र है डाउट्स के लिए आंगे बढ़ते हैं अंगला क्वेस्चन यहां मिट्टी की बरात के रचना कार कौन है मिट्टी की बरात अब यहां पर दोस्तों कन्फ्यूज आपके लिए होता है एक तो ए कि कुछ लोग बोलते हैं सर सिवमंगल से सुमन की रचना है बिलकुल है कुछ लोग बोलते हैं त्रिलोचन की रचना है बिलकुल है दौनों की रचना है दोस्तों ये ठीक है आपको य मिट्टी के बरात की रिचनाकार कौन है तो आपका option में एक ही होगा अगर इस प्रकार से question आएगा या आपसे पूचा जाएगा कि मिट्टी की बरात कभीता संग्राह की रिचनाकार कौन है तब आपका उत्तर से दोस्तों आपसे पूचा जाता है तो मिट्टी की बरात की रिचनाकार कौन है इस प्रकार से अगर question आएगा तो इन दो में से आपका एक ही option आएगा क्या तो उसे मंगल शेंसो मन या फिर त्रिलोचन ठीक है क्योंकि ये दोनों की रचना है दोस्तों मिट्टी की बरात को देखा है ना और दोस्तों जीबनी देखी अपने कलम का सिपाही कलम का मजदूर इनका डाउट्स क्लियर किया तो यसे ही दोस्तों अनेकों वीडियो आन करने वाले हैं आपको बस क्या करना है ऐसा ही सेसन अपना चलता है और बढ़िया से बढ़िया दोस्तों आपको कराया जाता है Self-Study Classes App पर आपको कुछ नहीं करना है आप दोस्तों अगर हिंदी साहित के स्टूडेंट है तो Self-Study Classes ते आपको जरूर जुड़ना है आपको self study classes एप डाउनलोड करना है और एप डाउनलोड आप कर लेते हो दोस्तों तो आपको बहाँ पर हिंदी साहत का संपूर कोर्स लांच किया गया उस कोर्स में एड़ीशन ले सकते हो TGT PGT का modern paper लांच किया गया उसमें आपको लेना तो ले सकते हो 3000 प्रस्णों की test series लांच की गई है उसमें अगर आपको practice करना है अपना आकलन करना है तो आप उसमें एड़ीशन ले सकते हो सारे student को app download नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो course भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो self study classes इस प्रकार से जब आप play store से करते हैं तो यह आपका well जो है एप दिखने बाला है ठीक है यह image उसमें डली है यह icon यह logo उसमें डला है ठीक है अब दोस्तों इसको install करना है यहां से आप install करेंगे ठीक है अब install करेंगे तो बहां पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे